हेलो नमस्कार दोस्तों। First year BCom first semester के एग्जाम का नोटिफिकेशन आ चुका है, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। बहुत बच्चों तक अब तक ये पहुंच गया होगा नोटिफिकेशन, नहीं पहुंचा तो Telegram channel Amol Kasar AKCA से आप डाउनलोड कर सकते हो। बात यह है सर कि फर्स्ट सेमेस्टर लेने को थोड़ा लेट हो गया, ऐसे नहीं लग रहा है। और अभी जो ये डेट आई है ना, इसमें कंफ्यूजन क्या है, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर दोनों का शेड्यूल दिया हुआ है। बता रहा हूं मैं क्या चीज है, अगर आपने ये नोटिस नहीं किया तो ध्यान से देखिए, और बहुत बच्चों ने तो कर भी लिया है सर कि फर्स्ट सेमेस्टर का टाइमिंग, अब मैं कुछ बातें आपके साथ डिस्कस कर लूं। 10 से लेके 12:30 बजे, मतलब ढाई घंटे का टाइम दिया हुआ है। 30 जनवरी 2023, बहुत लेट हो गया है सर, लेकिन ठीक है। पहला कंपलसरी इंग्लिश का पेपर है। सेकेंड डे थर्टी फर्स्ट जैन को आपका फाइनेंशियल अकाउंटिंग का पेपर है। फर्स्ट फरवरी बिजनेस इकोनॉमिक्स, तो कोई छुट्टी है नहीं, कंटिन्यूस आपके पेपर चल रहे हैं। सेकेंड फरवरी जो भी आपने आपका ऑप्शन सिलेक्ट किया होगा, third February and fourth February and then sir fifth, fifth को आपको छुट्टी है, मे बी संडे है, यस संडे है। उसके बाद आप देखिए ट्यूसडे और 8 तारीख तक पेपर चल रहा था, ठीक है। टाइम टेबल आपको पता चल जाएगा। बट जैसे ही नीचे गए सर, सेमेस्टर 2 और टाइमिंग दिखा टू टू फोर थर्टी, तो कुछ बच्चों को ऐसे लग रहा है कि सर कि एक ही दिन में सेमेस्टर 1 का भी paper compulsory English first sem दस, दस से लेके साढ़े बारह और क्या दो से लेके साढ़े चार second compulsory English second sem भी है क्या? ऐसे तो नहीं हो सकता दोस्त। आपका ऑफिशियल जो ईयर एंड होता है वो मार्च और अप्रैल में ही होता है, तो आपके पेपर तभी रहेंगे सेकेंड सेमेस्टर के। तो अगर ये सेकेंड सेमेस्टर का डेटा दिया हुआ है तो उन बच्चों के लिए होगा जिनके बैकलॉग्स है, लास्ट ईयर में भी उनके एग्जाम क्लियर नहीं हुए थे या जो भी हो सकता है। लॉजिकली देखा जाए तो वो नहीं रख सकते जनवरी में ही दोनों के दोनों सेमेस्टर, क्योंकि सिलेबस अभी तक, और क्योंकि पुणे यूनिवर्सिटी ने तो सेमेस्टर एग्जाम ही नहीं लिया। चलो ये मान लेते कि अगर वो फर्स्ट जनवरी को एग्जाम ले लेते तो थर्टी फर्स्ट, अ, जैन को बोल सकते थे, एक महीने का भी टाइम दिया, तो ये तो फुल ईयर जैसा पेपर हो गया सर, तो ऐसा नहीं होगा। तो ये चीज आप कॉलेज से जरूर एक बार कंफर्म कीजिए। और ये यही बात है कि बैकलॉग वाले स्टूडेंट के लिए ही है जितना अंदाजा जा रहा है सर, क्योंकि मार्च अप्रैल में क्या लेंगे फिर, अभी दोनों सेमेस्टर खत्म कर देंगे तो विषय खत्म। ठीक है, लेट है सर, लेकिन ये वाला चीज फिलहाल तो भी फर्स्ट ईयर बीकॉम के बच्चों के लिए एप्लीकेबल नहीं लग रहा है और लॉजिकली नहीं लग रहा है सर। एक बार आप कॉलेज में जरूर जाओगे और ये चीज बताई जाएगी, ये उन बच्चों के लिए शायद जिनके बैकलॉग्स थे। तो आप लोगों को फिलहाल तो भी किस चीज पे फोकस करना है, आपको फोकस करना है सर आपके इस शेड्यूल पे, जो बहुत ज्यादा टाइम है मुझे ऐसे लग रहा है, और कोई अपडेट आएगी इसके रिगार्डिंग मैं आपको अपने चैनल पे दे दूंगा, तो don't worry about this, मैं सब चीजें आपको बताते रहूंगा। फिलहाल आप फर्स्ट सेमेस्टर की चीजें कवर कीजिए, चार ही चैप्टर है first year, Pune university first year BCom first semester. पहला चैप्टर तो सर ऐसे भी हल्का फुल्का है, जो, अ, आपको कंसेप्ट के बारे में थ्योरेटिकल चैप्टर है। दूसरा तीसरा चैप्टर जैसे पीसमील डिस्ट्रीब्यूशन आप अच्छे से कीजिए। सिंगल एंट्री में आपको बहुत ज्यादा अच्छे से करना है दोस्तों। अकाउंट्स की अगर बात करूं, वही एक चैप्टर है जो आपको हिला सकता है, मतलब जिसमें आपको मेहनत करनी पड़ेगी, बाकी कोई नहीं। और जीएसटी थियोरेटिकल है, मैनेजेबल चैप्टर है। इकोनॉमिक्स भी बहुत हद तक मैनेजेबल है सर। आपको अगर जो सीए फाउंडेशन कर रहे थे उनको ज्यादा दर्द नहीं है। बाकी सब्जेक्ट आप एक बार देख लीजिए, उन्होंने यहाँ पे सब्जेक्ट ऑलरेडी दिए, तो आपको सिर्फ ये देखना है कि मेरा कौन सा सब्जेक्ट है। अब मैथ्स वाले मैथ्स को क्लिक कर दे सर, कंप्यूटर अकाउंट वाले कंप्यूटर को देख ले। तो देखो मतलब आप एक बार सब्जेक्ट देखो और चीजों को you know कि सेटल करो। बाकी मैं आपके साथ जुड़ूंगा। ऑल द बेस्ट, बहुत चीजें आपके लिए आएगी बहुत ही जल्द। और थर्टी फर्स्ट जैन मतलब बहुत दूर है, बहुत ही दूर कर दिए उन्होंने पेपर, ठीक है, कोई बात नहीं, चलो ऑल द बेस्ट, पढ़ते रहो और मैनेज करते रहो चीजों को। चलो thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।